Hello guys welcome back to my channel Muskan Choudhary's official और आज हम करेंगे हिंदी का पार्ट दो एवरेस्ट मेरी शिखर यात्रा जो कि लिखा है बचेंद्री पाल ने जो कि फ़र्स्ट वुमेन थी जिन्होंने आ, हमारा जो माउंट एवरेस्ट है इंडिया का पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा माउंटेन उस पर उन्होंने अपना झंडा गाड़ा था, यानी कि वो सबसे पहली वुमेन थी जो वहाँ पर चढ़ी थी और इस चैप्टर में उन्होंने अपने सफ़र को, यानी कि जिस तरह से वो वहाँ पर चढ़ी थी, उसके बारे में उन्होंने डिस्क्राइब किया है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सात मार्च को वह अपनी टीम को लेकर हवाई जहाज़ से दिल्ली से काठमांडू जाने लगी थी और उसके बाद जब वो वहाँ काठमांडू पहुँची अपनी टीम के साथ तो वहाँ पर उनका बेस कैंप रेडी था, जहाँ के जहाँ पे उनकी जो टीम थी, यानी कि अग्रिम दल। एक अग्रिम दल था, यानी कि उनसे पहले की टीम जो कि पहाड़ पर ऑलरेडी चढ़ चुकी थी, ताकि वो वहाँ की सारी जो प्रॉब्लम्स थी, यानी कि पहाड़ वगैरह के जो बर्फ़ वगैरह थे या फिर जो भी कठिनाइयाँ थी, उसको वो सॉल्व कर सके। और फिर वो हम, वो बेस कैंप में रहे थे जहाँ पर जहाँ पर, जहाँ से उन्होंने अपनी जो जगह यात्रा थी वो शुरू करनी थी, ओके? तो उसके बाद क्या हुआ कि उस पहाड़ पर चढ़ने पे बहुत सारे लोग गए थे और उसके बाद क्योंकि उनकी टीम ने चढ़ना था, इसलिए वो एक पहले चढ़ गई थी। उसके बाद नमचे बाज़ार जो कि शेरपा लैंड यानी कि नेपाल में एक नमचे बाज़ार है जो कि शेरपा लैंड बहुत ही फ़ेमस है और वहाँ के बहुत सारे महत्वपूर्ण क्षेत्र भी हैं। नमचे बाज़ार में ही ज़्यादातर जो शेरपा यानी कि शेरपा जो पहाड़ पर चढ़ते हैं वो वहाँ पर रहते हैं और शेरपा लैंड वहाँ पे सागर माथा यानी कि जो एवरेस्ट है उसको सागर माथा कहा जाता है, सागर का माथा। और जो हमारी बचेंद्री पाल थी उनको ये नाम अच्छा भी बहुत लगा था क्योंकि सागर का माथा यानी कि पूरे वर्ल्ड का माथा। आगे उसके बाद बचेंद्री पाल ने हमारे एवरेस्ट को देखा और उसके बाद उन्होंने वहाँ पे एक बर्फ़ का फूल देखा जो कि इस तरह लग रहा था जैसे कि किसी पहाड़ पर कोई झंडा लहरा रहा हो। और उसके बाद जब उन्होंने ये मुझे मतलब उनके जो टीम मेंबर्स थे उन्होंने बताया कि वो 150 किलोमीटर ऊपर है और वो झंडा इतना लंबा था 10 किलोमीटर जो कि मेरे बोर्ड पर आ नहीं रहा है, ना ही आएगा कभी। 10 किलोमीटर लंबा वो फूल था, उन्होंने उनके टीम मेंबर ने बताया। उसके बाद क्या हुआ कि दक्षिण पूर्वीय उनके जो जितने भी टीम थी वो सारे जाने लगे। उसके बाद 26 मार्च को, यानी कि तो वहाँ पर उनकी टीम मेंबर्स ने उन्हें बताया कि उस पहाड़ पर चढ़ने के दौरान में बहुत ही सारी कठिनाइयाँ आने वाली हैं और तो और वहाँ पर उनको बहुत सारी हवाएँ चलेंगी, तूफ़ान आएगा, जो कि वो बचेंद्री पाल को डराने के लिए काफ़ी था। लेकिन वो कहाँ डरने वाली थी, भाई उन्हें तो अपना सामना करना ही था। तो उसके बाद 26 मार्च, यानी कि वहाँ पे जो हमारे 26 मार्च को बचेंद्री पाल और उनकी सारी टीम जो थी वो पेरिस पहुँची, जहाँ पर कि हमारे शेरपा कुली, जहाँ पे उन्हें एक बहुत बुरी खबर मिली कि एक शेरपा कुली जो थे उनकी सोलह शेरपा कुली थे, जिसमें से एक की मृत्यु हो गई थी और चार जो थे वो घायल हो गए थे क्योंकि उनके ऊपर बर्फ़बारी ज़्यादा हुई थी, तूफ़ान चल रहा था जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो गई। और इस खबर को सुनकर उनकी पूरी टीम को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा और उन्हें डर डर भी लगा थोड़ा सा। और उनके जो टीम के नेता थे कर्नल खुल्लर ने स्पष्ट किया कि एवरेस्ट जैसा महान अभियान में का सामना तो करना ही पड़ेगा। उसके बाद मैंने आपको पहले ही बताया था कि उपनेता प्रेमचंद जो थे, जो कि पहले मैंने आपको बताया हुआ है, उपनेता प्रेमचंद, तो जिस तरह की उन्हें पता था कि एक की मृत्यु और चार, तो वो बहुत ही ज़्यादा घबरा गई थी। और और तो और उनकी जो टीम थी वो भी पूरा ये सब सुनकर घबरा गए थे कि भाई अब हम क्या करेंगे। तो अब आती है अगली बात हमारी। उपनेता प्रेमचंद पेरिस वापस आ गए थे। अब प्रेमचंद आप पूछोगे कौन है, जो अग्रिम दल था जो कि पहले ही पहाड़ पर चढ़ा हुआ था, उसके नेता थे जिन्होंने उनको लीड किया था। तो प्रेमचंद जो थे वो वापस उनकी टीम के पास आ गए थे और उन्होंने बताया कि उन्होंने उस बचेंद्री पाल को बताया उनकी टीम को कि पहाड़ पर चढ़ने यानी कि एवरेस्ट पर चढ़ने की जितनी भी बाधाएँ थी 6000 मीटर तक की उन्होंने सारी दूर कर दी है, सारे बर्फ़ हटा दिए हैं और 6000 मीटर पर उन्होंने एक कैंप भी लगा दिया जो कि हिमपात के ठीक ऊपर है और वहाँ पर रास्ता भी साफ कर दिया। उन्होंने ये भी बताया कि एक पुल बनाकर रस्सियाँ बांधकर तथा झंड झंडियों से रास्ता चित्त कर गया है। अब सभी जो कठिनाइयाँ थी वो उन्होंने दूर कर दी थी और उस पहाड़ पर चढ़ना जो था वो वो शुरू ही करने वाले थे। अब वो लोग पहाड़ पर चढ़ने शुरू ही करने वाले थे कि उन्हें खबर मिली कि एक नेता यानी कि एक रसोइया था जिसकी की मृत्यु हो गई थी, जो पहले एक टीम गई थी वहाँ ऊपर चढ़ने के लिए, उ, उनकी एक रसोइया जो कि खाना बनाने में हेल्प करता था उसकी मृत्यु हो गई थी। और फिर बचेंद्री पाल के मन में ये सवाल आया कि शायद ही हम अब ये सफ़र पूरा कर सके, लेकिन फिर भी उन्होंने कौन सा हार मानी थी। उसके बाद क्या हुआ तो अब बचेंद्री पाल ने उसको फिर से एक बार पर्वत को देखा क्योंकि पहले भी दो बार देख चुकी थी। और उसके बाद एक और बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि उनके जो नेता थे उन्होंने बताया कि नदी जो हिमपात यहाँ पे ग्लेशियर जो बह रहा था वो कभी-कभी वहाँ पे जो साइड में बर्फ़ होती है वो पिघलकर कोई तूफान भी बना सकती है, जिसकी वजह से ख़तरनाक स्थिति पैदा हो सकती है और किसी की भी जान भी जा सकती है। तो जो बर्फ़ के गोले थे वो कभी भी हिलकर जो ग्लेशियर की मूवमेंट होती थी यानी कि जब वो होता था तो उन्हें सावधान रहना पड़ेगा इस बात से कि कभी भी वो बर्फ़ हिल सकती है। तो गाइज़ अब।